नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Dhakad agriculture में। किसान भाइयों, इस वीडियो में हम मध्य प्रदेश के मौसम के बारे में बात करेंगे। 26 यानी कि आज और 27-28 अगस्त को मध्य प्रदेश का मौसम कैसा रहेगा, कौन-कौन से ज़िलों में बारिश होने की संभावनाएं हैं, तो कौन-कौन से ज़िलों में मौसम शुष्क बना रहेगा, इस विषय पर इस वीडियो में हम पूरी डिटेल के साथ में चर्चा करने वाले हैं। अगर आप भी मध्य प्रदेश के मौसम की जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं तो हमारे इस वीडियो को अंत तक पूरा ज़रूर देखें, ताकि आपको इस वीडियो के माध्यम से मध्य प्रदेश के मौसम की जानकारी विश्वसनीय तरीके से पता चल जाए। अगर आप भी मध्य प्रदेश में रहते हैं तो आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल पर आपको मध्य प्रदेश मौसम से मौसम से संबंधित सभी प्रकार की जानकारियाँ और खेतीबाड़ी से संबंधित जानकारियाँ मिलती रहेगी। तो जल्दी से जल्दी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इस वीडियो के नीचे एक सब्सक्राइब का बटन आपको दिख रहा होगा, उसे दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इसके अलावा आप मध्य प्रदेश के कौन से गांव, जिले या शहर में रहते हैं, कमेंट करके ज़रूर बताइए, और आपके यहाँ कितने दिनों से बरसात नहीं हुई है, कमेंट करके ज़रूर बताइए। किसान भाइयों, बात करें मध्य प्रदेश के मौसम की, तो पिछले दो तीन दिनों से मध्य प्रदेश के अंदर बारिश रुक चुकी है और बहुत सारे ज़िले ऐसे हैं जिनमें लगभग पंद्रह से बीस दिनों के दौरान अभी तक भी बारिश नहीं हुई है और उन ज़िलों के जो किसान हैं वो काफ़ी ज़्यादा परेशान हैं। बारिश नहीं होने की वजह से सबसे ज़्यादा परेशानी जिसको हो रही है वो है किसान, क्योंकि किसान की फसलें सूख रही है। इस समय पर किसानों की जो फसलें हैं वो पकने की कगार पर आने वाली है और फसल के पकते समय पर अगर पानी की पूर्ति हो जाती है तो वह फसल अच्छी उपज देती है, और वहीं अगर पानी की कमी हो जाती है तो फसलों की जो पैदावार होती है वो आधी आधी से भी कम रह जाती है। तो इसका सबसे बड़ा नुकसान किसानों को हो रहा है। आइए अब बात करते हैं मध्य प्रदेश के मौसम की। तो देखिए किसान भाइयों, मौसम विभाग के अनुसार मध्य प्रदेश के अंदर जो वेदर सिस्टम था वो अब धीरे धीरे उत्तर प्रदेश की ओर बढ़ रहा है। इस वजह से मध्य प्रदेश के अंदर अब बारिश का दौर खत्म हो चुका है, क्योंकि दक्षिणी पश्चिमी जो हवाएं चल रही हैं वो वेदर सिस्टम को लगातार उत्तर प्रदेश की ओर पुश कर रही है, उसको धक्का दे रही है, जिसकी वजह से वेदर सिस्टम उत्तर प्रदेश में जा रहा है। हमारे एमपी में अब कोई भी वेदर सिस्टम एक्टिव नहीं है, जिस वजह से अधिकांश जिलों में बारिश बंद हो चुकी है। इसके अलावा दोस्तों, खंडवा, खरगोन, धार, बैतूल, छिंदवाड़ा, सिवनी, बालाघाट, मंडला, डिंडोरी, अनूपपुर, शहडोल, सिंगरौली, सीधी, रीवा, उमरिया, इन जगहों पर अधिकांश क्षेत्रों में हल्की फुल्की बारिश होने की गतिविधियां संभव है। हल्की फुल्की मतलब उस बारिश को हम न के बराबर कह सकते हैं।
इसके अलावा दोस्तों सितंबर, एक सितंबर तक बंगाल की खाड़ी में एक निम्न दबाव का क्षेत्र बन सकता है, जिससे मध्य प्रदेश के अंदर बारिश की गतिविधियाँ कुछ जिलों पर होने की संभावना है। इसके अलावा इकतीस अगस्त को भी एक नया सिस्टम शुरू होने वाला है। अगर वह सिस्टम एक्टिव हो जाता है तो उससे मध्य प्रदेश के अंदर फिर से हमें बारिश देखने को मिलेगी। इसके अलावा मौसम विभाग के अनुसार नीमच, मंदसौर, रतलाम, उज्जैन, आगर मालवा, शाजापुर, भोपाल, भिंड, मुरैना, ग्वालियर, दतिया, श्योपुर, शिवपुरी, अशोकनगर, टीकमगढ़, छतरपुर, पन्ना, सतना, रायसेन, विदिशा, नरसिंहपुर, इन जगहों पर केवल बादल छाए रहेंगे। बादल छाए रहने के साथ साथ तेज धूप भी कुछ कुछ जिलों में देखने को मिलेगी। अब दोस्तों इस वीडियो में अगर इस वीडियो का सारांश निकाला जाए तो मध्य प्रदेश के अधिकांश ज़िले जिलों के अंदर मौसम जो है ड्राई बना रहेगा, शुष्क बना रहेगा। मध्य प्रदेश के अंदर इस समय पर कोई भी बारिश का जो वेदर सिस्टम है वो एक्टिव नहीं है, जिस वजह से मध्य प्रदेश के अंदर बरसात नहीं हो रही है। इसके अलावा दोस्तों अगर कोई नई जानकारी मध्य प्रदेश मौसम से संबंधित हमारे पास आएगी तो हम तुरंत उसका वीडियो बनाकर आप तक ज़रूर पहुंचाएंगे। क्या आप रोज़ाना हमारे चैनल के माध्यम से मध्य प्रदेश के मौसम की जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं? अगर आप प्राप्त करना चाहते हैं तो हमें कमेंट में ज़रूर बताएं, ताकि हम रोज़ाना आपके लिए एक वेदर का जो वीडियो है वो लाएं। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। जय जवान, जय किसान, जय हिंद, जय भारत।